दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड यानी कि आरआरबी की इस official Website पर one time registration करने का पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। आपको पता होनी चाहिए कि आरआरबी के तरफ से जो भी वैकेंसी आती है, आप अगर उसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको आरआरबी की इस official Website पर आने के बाद ही आप उस फॉर्म के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देती है। अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद क्रिएट एन अकाउंट और ऑलरेडी have an account, यानी कि जो फर्स्ट बार कोई भी आरआरबी की फॉर्म कोई कैंडिडेट अगर भर रहे हैं तो उसे सबसे पहले इस वेबसाइट पर one time registration करनी होती है। और जिन्होंने पहले इस पर कोई भी फॉर्म फिल कर दिया है तो उन्हें सिर्फ अपनी अकाउंट को लॉगिन कर कर वो अपना फॉर्म फिल कर सकता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि अगर आपने अभी तक अपना अकाउंट आरआरबी के official Website पर नहीं बनाया है, यानी कि one time registration अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो आप कैसे one time registration को कर सकते हैं। तो वीडियो को कंप्लीट एंड तक स्टेप बाय स्टेप पूरी देखिए। आगे इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद आप भी आरआरबी की इस official Website पर अपनी one time registration करना आसानी से सीख पाएंगे। आगे अगर आपको इस वेबसाइट पर अपनी one time registration करने में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आपको स्क्रीन पर एक नंबर दिखाई दे रही होगी, आप इस नंबर पर कॉल कर कर हमारी टीम के थ्रू आरआरबी की इस official Website पर अपनी one time registration करवा सकते हैं। क्योंकि आप अगर आरआरबी के इस वेबसाइट पर अपनी one time registration करते समय जो भी इंफॉर्मेशन आप फिल करते हैं उसे आप दोबारा फिल कभी चेंज नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आप अपने सारे डिटेल्स को काफ़ी अच्छे से फिल करें। आगे मैं आपको बताता हूं कि आप आरआरबी के वेबसाइट पर अपनी one time registration कैसे कर सकते हैं। तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर एक लिंक मिलेगी, जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने में इस तरह की पेज ओपन हो जाएगी। अब आपको यहाँ पर अप्लाई का एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर आपको क्रिएट एन अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद इस तरह की एक नोट आएगी, आपको ओके कर देनी है। फिर आपको यहाँ पर कंट्री ऑफ नेशनलिटी चूज करनी है, आप यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट करेंगे। Then आपको यहाँ पर अपनी फुल नेम इंटर कर लेनी है, उसी नेम को आपको दोबारा यहाँ पर रीटाइप कर देनी है। फिर आपने अगर कभी अपना नाम चेंज किया होगा तो आपको यहाँ पर यस करनी है, और अगर आपने कभी अपना नाम चेंज नहीं किया है तो आपको यहाँ पर नो कर देनी है। फिर डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर कैलेंडर के ऑप्शन पर क्लिक कर कर आप चूज कर सकते हैं, और उसी डेट ऑफ बर्थ को आपको यहाँ पर रीटाइप डेट ऑफ बर्थ के ऑप्शन पर जाकर इंटर करनी होगी। Then आपको अपनी जेंडर यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है, आप जिस भी जेंडर से बिलोंग करते हैं। फिर आपको उसी जेंडर को कंफर्म करनी है। फादर्स नेम इंटर करनी है, फादर्स नेम को कंफर्म कर देनी है। मदर्स नेम इंटर करनी है, फिर मदर्स नेम को यहाँ पर रीटाइप कर कर आपको फिर से कंफर्म कर देनी है। फिर आपको यहाँ पर आधार वेरिफिकेशन का एक ऑप्शन दिया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, आपको यहाँ पर सबसे पहले अपनी आधार कार्ड की वेरिफिकेशन करनी होगी। उसके लिए आपको यहाँ पर अपनी आधार नंबर इंटर करनी है, फिर वेरीफाई यूजिंग आधार के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेनी है। और अगर आपकी आधार कार्ड आपके पास नहीं है तो आपको क्या करनी है कि यहाँ I don't have Aadhaar card के इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करनी है। उसके बाद आपको I don't have Aadhaar card के ऑप्शन पर अगेन क्लिक करनी है। फिर यहाँ से आप किसी और दूसरी आईडी के थ्रू अपनी आइडेंटिफिकेशन को यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हैं, यानी कि आपकी जो ये वेरिफिकेशन है आप उसे कंप्लीट कर सकते हैं। आप यहाँ पर कोई भी एक ऑप्शन चूज करेंगे, जैसे कि पेन के ऑप्शन पर चुनेंगे तो आपको यहाँ पर पैन कार्ड की नंबर इंटर करनी होगी, इशूज अथॉरिटी की नेम इंटर करनी होगी, प्लेस ऑफ इशू को यहाँ पर इंटर करनी होगी। और अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आपको यहाँ से आधार कार्ड के नंबर को इंटर करनी है, फिर वेरीफाई यूजिंग आधार के ऑप्शन पर क्लिक कर लेनी है। आगे मैं आपको बताऊंगा इसे भी वेरीफाई करके। देन आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी इंटर करनी है, फिर आपको यहाँ पर अपनी मोबाइल नंबर इंटर करनी है। ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आप वो इंटर करेंगे जो आप यूज़ करते हैं, क्योंकि फर्दर आरआरबी के तरफ से कोई भी अगर आपकी नोटिफिकेशन आती है या फिर कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपको देनी होगी आरआरबी को तो वो आपके इसी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर के थ्रू आप तक सेंड की जाएगी, तो इसे आप ध्यान से इंटर करेंगे। फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगी क्रिएट योर पासवर्ड का, तो यहाँ पर आपको अपनी पासवर्ड क्रिएट करनी होगी। आपको उसमें स्पेशल कैरेक्टर, नंबर या फिर लेटर, इस तरह की सारी चीज़ें मिक्स होनी चाहिए और उसी पासवर्ड को आप यहाँ पर कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद आपको यहाँ पर ये कैप्चा दिखाई दे रही होगी, कैप्चा को आप यहाँ पर इंटर करेंगे। देन आपको preview and create and account के ऑप्शन पर जो सबसे नीचे आपको दिखाई देगी इस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अब यहाँ पर अपनी आधार कार्ड के नंबर को इंटर करने के बाद आपको वेरीफाई यूजिंग आधार के ऑप्शन पर क्लिक कर लेनी है। अब आपके सामने में इस तरह की पॉपअप आ जाएगी। सबसे पहले आपसे यहाँ पर पूछी जा रही है कि आपकी जो मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट पर सारी डिटेल है वो डिटेल और आपकी आधार कार्ड की डिटेल दोनों सेम है। अगर आपकी दोनों डिटेल सेम है तो यहाँ पर आप इस बॉक्स पर क्लिक करेंगे और अगर दोनों डिटेल सेम नहीं है तो इसे आप अनटिक करेंगे। फिर यहाँ पर अपनी सारी डिटेल्स को आप मैनुअली इंटर करेंगे। तो मेरी आधार कार्ड और मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट पर दोनों डिटेल सेम है तो मैं इसके ऊपर पर क्लिक करूंगा। देन आपको इस बॉक्स के ऊपर क्लिक करनी है, फिर वेरीफाई के ऑप्शन पर अगेन आपको क्लिक कर देनी है। इस ऑप्शन पर क्लिक करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आधार वेरिफिकेशन मेरी कंप्लीट हो चुकी है। आपके सामने में यहाँ पर योर आधार वेरीफाइड सक्सेसफुली का एक पॉपअप भी आ चुकी है। तो अब आपको यहाँ पर अपनी सारी डिटेल्स इंटर करनी है, email ID, mobile number, generate OTP के ऑप्शन पर क्लिक कर कर ओटीपी सेंड की जाएगी, ओटीपी इंटर करनी है। फिर आपको यहाँ पर प्रीव्यू एंड क्रिएट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक कर देनी है।
अब आपके सामने में आपकी अकाउंट की जो पूरी प्रीव्यू है वो कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी। आप एक बार इसे अपने से क्रॉस वेरीफाई करेंगे कि आपने जो भी डिटेल्स इंटर की है सारी डिटेल्स सही है, क्योंकि आप अगर एक बार इसमें गलत डिटेल्स इंटर करेंगे तो फिर आप उसे दोबारा कभी चेंज नहीं कर पाएंगे। तो आपको क्या करनी है, सारी डिटेल्स को चेक करनी है, फिर इस बॉक्स के ऊपर टिक करनी है, उसके बाद क्रिएट एन अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक कर देनी है। अब आपके सामने में यहाँ पर कुछ इस तरह की पेज ओपन हो जाएगी। अब आपने जो भी मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी अभी दी होगी उस मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को आपको यहाँ पर इंटर करनी है। फिर आपने जो भी पासवर्ड अभी बनाई थी उस पासवर्ड को यहाँ पर क्रिएट करनी है। फिर आपको ये कैप्चा यहाँ पर फिल कर देनी है। उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर लेनी है। लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आप आरआरबी की इस वेबसाइट पर लॉगिन कर पाएंगे। और फर्दर कभी अगर आरआरबी की कोई रिक्रूटमेंट आती है तो आप अपने अकाउंट को लॉगिन कर कर डायरेक्ट उस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उस समय आपको one time registration करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो I hope दोस्तों कि इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद आप अपने आरआरबी के इस वेबसाइट पर one time registration को करना सीख चुके होंगे। और अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को शेयर कर दें। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि मैं ऐसे ही जॉब रिलेटेड वीडियोज़ को इस चैनल पर अपलोड करते रहता हूं। और जाते जाते अगर आपको इस फॉर्म को हमारी टीम के थ्रू फिल करवानी हो तो आपको स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रही होगी। इस नंबर पर आप हमसे WhatsApp के थ्रू या फिर फ़ोन कॉल के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं और इस आरआरबी की one time registration को हमारे टीम के थ्रू करवा सकते हैं।